निकाह की तक्रीब लंदन में और शादी का चोड़ा भारती डिजाइनर का मुस्लिम लिग नून की मरकजी नाइब सदर मर्यम नवास के बेटे जुनेत सफदर के निकाह की तक्रीब के सोशल मीडिया पर चर्चे शौबिस और अंटर्टेंटमेंट से मतालग वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सबस्क्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें पाकिस्टान मसलिम लिग नून की मरकजी नाइब सदर मर्यम नवास के बेटे के निकाह के मौके पर दुलहे जुनेत सफदर और वालिद साबग वजीर ऐाजम नवास्शरी collab की तसावीर भी सामने आ गए जुनेत सफदर के निका की तकरीब लंदन के लंचबरा होटल में हुई जिसमें दुलहा और दुलहन के करीबी दोस्तों ने शरकत की निकाह की तक्रीब में साबक वजीर आजम नवाज शरीफ और साबक वजीर खजाना इसहाग डार समेत खांदान के करीबी अफराद शरीक हुए सोशल मीडिया पर सामने आने वाली तसावीर में देखा जा सकता है कि दुल्हे ने काला पेंट कोट जेबतन किया साबक वजीर आजम नवाज शरीफ भी मास पहने नवासे के निकाह में शरीक रहे सादा सी तक्रीब में जुनेत सफदर और आईशा सैफ शादी के बंधन में बंग गए इसके इलावा जुनेत की वालिदा मरीम नवाज और वालिद कैप्टन रिटाइट सफदर पाकिस्तान से बजरिया वीडियो लिंक तकरीब में शरीक हुए मरियम नवाज ने बेटे के निकाह की तक्रीब में वीडियो लिंक के जरीए शर्कत की जबकि जाती उम्रा को भी बर कई कमकमों से सजाया गया शादी की खुशी में जाती उम्रा राइवन में भी तक्रीब का एखतमाम किया गया मरियम नवाज, उनकी बेटी महरुनिसा, शहबाज, शरीफ, हमजा, शहबाज और दूसरे शुरका ने लंदन की तक्रीब में आनलाइन शुरकत की मसलिम लिग नून के कारकुनों ने जुनेज सफदर के निकाह की तक्रीब में धोल की धाप पर भंगड़े भी डाले और एक दूसरे में मिठाईयां भी तक्सिम की सोशल मीडिया पर जुनेज सफदर की वालदा मरीम नवाज ने बेटे और बहु की तसावीर शेयर करते हुए उनके लिए नेक खाहिशात का इज़ार किया जबकि इस दुरान मरीम नवाज की बहु आईशा सैफ का ब्राइडल जोड़ा भी मौजव बहस बना रहा मीडिया रिपोर्ट्स में कहा जा रहा है कि आईशा सैफ ने भारत के मकबूलों मारूफ डिजाइनर साबिया साची का तयार करदा ब्राइडल ड्रेस पहना तसावीर में आईशा सैफ को हलके गुलाबी रंके दिलकश लहंगे में मलबूस देखा जा सकता है और ये भारती तर्स का जोड़ा था जबके साबिया साची के ऑफिशल इंस्ट्राग्राम पर मौझूद दुलहन की तस्वीर में भी लड़की बिलकुल इसी तर्स का लिबास जेबतन किये हुए है भारती वेबसाइड वेड मी गुट के मताबक साबिया साची के अरूसी लिबास की कीमत का आगास सक्रीबं 3 लाख भारती रुपे से होता है जिबके काम की नफासर्थ और अंदास के मताबक इसकी कीमत में इजाफा होता रहता है रिपोर्ट के मताबक दिबका पडुकॉन का अरूसी लिबास सक्रीबं 12 लाख भारती रुपे का था जिसे साबिया साची ने तयार किया था इसे कबल कई बॉलिवूड की दोशेजाएं साबिया साची का तयार करदा लिबास अपनी शादी के लिए मंतखिब कर चुकी हैं जिन में दिबका पडुकॉन समेथ गुलुकारा नेहा ककड़ो और अधकारा अनुशका शर्मा शामिल हैं याद रहे के पाकिस्तानी मारूफ अधकारा महविश हजात के भाई धानिश हजात और उनकी एहलिया मॉडल और अधकारा फाइजा अश्वाक ने भी अपनी शादी के इविंट में भारती डिजाइनर साबियस अची के डिजाइन करदा जोड़ों में मलबूस नजर आये तकरीब में दुलहन फाइजा अश्वाक ने जो जोड़ा जेबतन किया था ये वो लहंगा था जो बॉलिवूड अधकारा नुश्का शर्मा ने अपनी महंदी की तकरीब में पहना था ख्याल मुegen है कि पाकिस्तान के साबिक वजीर आजर्ब नवाजश्रिफ के नवास का निकाओ आईशा सैफ से लंदन में हुआ जैनब शेबाज ने मरियम नवास को टैक करते हुए लिखा के मुबारिक हो मरियम बाजी निकाह की तक्रीब के लिए जैनब ने लाल जोड़े का इंतखाब किया सोशल मीडिया पर सारफीन उनकी खुबसूरती के गुन गाते भी दिखाई दिये दूसरे जाने मरियम नवास के बेटे की शादी के सलसले मेर राइवन्ड में जुनेज सफदर की मेंधी की तक्रीब हुई जिसमें कैप्टन सफदर और मरियम नवास की दोनों बेटिया नवासे और खांदान के दीगर अफराद शरीक हुए पाकिस्तान में मौझूद सफदर और खांदान के बाकी अफराद भी शरीक हुए जराइका कहना है कि मेंधी के लिए मरियम नवास और उनकी बेटियों ने खुबसूरत जोड़े तयार करवाए थे जराइका ये भी कहना है कि मरियम नवास के बेटे का वलीमा जल्द लहोर में किया जाएगा मरियम नवास की बहु आईशा साबिक चेर्मेन नाप सैफुर रहमान की बेटी हैं जो कि अब इतसाब बियोरो के सरबरा हैं आईशा लंदन की एक युनिवसिटी से ग्रेजुएट हैं याद रहे कि पाकिस्तान मुस्लिम लिग नून की मरकजी नाइप सदर मरियम नवास के बेटे जुनेट सफदर की शादी सैफुर रहमान की बेटी आईशा सैफ से तैह होने की खबरे 11 अगस्त को सामने आई थी जुनेट सफदर के निकाह की तसवीर और वीडियो सोशल मीडिया पर वारिल होने के बाद सार्फिन की जानब से तनकीत का सामना भी करना पड़ा सार्फिन के मताबिक ये खानदान सर्फ पाकिस्तान में हकूमत करने आता है बाकी बिजनस, इलाज, फंक्शन और मौत लंदन में लोगों ने तक्रीम में मौजूद साबिक वजीर आजम नवाज श्रिफ को भी तनकीत का निशाना बनाया जो इलाज की गर्स से लंदन में मुकीम है इसके इलावा वजीर आजम के मौावने खुसी बराय सियासी रवाबिस शहबास गिल ने नून लीग की नाइब सदर मर्यम नवास की बेटे की लंदन में मौनकदा निकाह की तकरीब में अदम शिर्कत से मतालिक बयान पर रद्यामल दिया शहबास गिल ने मर्यम नवास के ट्वीट पर रद्यामल में कहा कि गलत बयानी करना आपका वतीरा है जो आपने बेटे की शादी पर भी जारी रखा अवाम को सच बताएं किसी प्रॉपर्टी के बारे में आपने कहा था कि मेरी तो लंदन क्या पाकिस्तान में भी कोई प्रॉपर्टी नहीं है शेहबास गिल ने ये भी कहा कि ना सर्फ ये बलकि कैलबरी फॉण्ट से जाली का अगजाद मुल्की अदालत में जमा करवाए जिस पर सजा हुई और अब लंदन नहीं जा सकती वाज़ रहे कि साबिक वजिराजम नवाश्र की साहबजादी मर्यम नवाश ने अपने बेटे जुनेद और सेफ़र रह्मान की बेटी आईशा सेफ के निकाह का दावत नामा शेयर करते हुए निकाह में अदम शिर्कत की तस्दीग की थी उन्होंने कार्ट के साथ दिये गए पेगाम में कहा था कि मेरे बेटे जुनेद का सेफ़र रह्मान की बेटी आईशा से 22 अगस को लंदन में निकाह है बदकिसमती से मैं इस तक्रीब में शिर्कत के काबिल नहीं हूँ उन्होंने अदम शिर्कत की वजवात दर्च करते हुए कहा कि सरी इंतकाम जाली मुकदमात के बाइस मेरा नाम इसील में शामिल है मेरी वालिदा का इंतकाल हुआ तब मैं जेल में थी और अब अपने बेटे की खुश्यों में शिर्क नहीं हो सकूंगी जबके निका की तक्रीब मस्जिद नबी सलिलाहो अलेह वालेवसलम में हुई थी मेरी निसा की रुखसती जाती अमरा राइवर्ण से हुई थी जिसमें भारती वज़िराजम नरिंदर मोदी ने खुसी तोर पर अपने वफद के हमरा शिर्कत की थी जिसकी वज़ा से उस वज़िराजम नवाज शरीफ और मरीम नवाज को शदीद तनकीद का निशाना बनाया गया इस वक्त नरिंदर मोदी हिंदुस्तान की एरफोर्स के तयारे में लाहूर के अलामाइबाल इंटर्नेशनल एरपॉर्ट पर पहुंचे जा हमके इस्तक्बाल के लिए पंजाब की वज़ीर आला शरीफ वफाकी वज़ीर खजाना इसाग डार समें पाकिस्तान की आला हुक हिंदुस्तानी वज़ीर आजम नरिंदर मोदी का लाहूर एरपॉर्ट पर गरम जोशी से इस्तक्बाल किया गया बाद अजाम वज़ीर आजम नवाज शरीफ अपने हिंदुस्तानी हमन्सब की हमरा एरपॉर्ट पर महजूद हेलीकॉप्टर में सवार हो गए और वहां से रवाना हो गए। उनको राइवनड में शरीफ खांदान की रहाश का जाती हमरा ले जाया गया जहां पहुंचने पर नवाज शरीफ ने उनका तारफ अपने खांदान के अफ़राद से करवाया। मीडिया के मताबक वज़ीर आजम नवाज शरीफ की शादी की तकरीप जा बारिक बात देने आये थे